सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े हसानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत हमारे यूटूब चैनल निमीजी नेड़ पर दोस्तो आज हम हाईर आज्यूकैसन का टॉपिक करने वाले हैं देखिए पहले इसमें 2-3 कोशन आते थे और अब की बार इसमें कितने कोशन आएंगे वो हम अच्छे से नहीं कह सकते क्योंकि पहले क्या था कि higher education के साथ में polity का topic भी एड़ था लेकिन एड़ तो अभी वी है वो और दिसंबर 2018 में और जून 2019 के अंदर polity से question बहुत कमाये थे ना के बराबर question आये थे उन में से बिलकुल ना के बराबर question आये थे तो इस हिसाब से हम नहीं कह सकते कि higher education में अभी प पांच question आएंगे कितनी question आएंगे यह हम अच्छे से नहीं कह सकते हाँ लेकिन higher education में अब की वार कुछ topic एड़ हुए है नई से लेवस के अंदर तो हमें इन सभी topic को करना बहुत ज्यादा ज़रूरी है तो आज किस वीडियो में दोस्तों हम प्राचिन भारत में शिक्षा और अंग्रेज़ों के टाइम में किस तरह से हमारी शिक्षा होती थी उसके बारे में चर्चा करेंगे तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं प्राचिन भारत में शिक्षा यानि कि पुराने समय में हमारी सिक्षा किस तरह से होती थी राजा महाराजाओं के टाइम में देखे उस टाइम जो जादतर सिक्षा होती थी वो गुरु कुल के अंदर होती थी गुरु कुल क्या होता था हम देख लेते हैं एक ऐसे विध्याले जहां विध्यारती अपने प्रिवार से दूर रहे कर गुरू के प्रिवार का हिस्सा बन कर शिक्षा प्राप्त करते थे दोस्तों पहले क्या होता था कि जो बच्चे थे वो जो टीचर है उसी के पास में रहते थे गुरू कुल होता था जैसे विध्याले कहे सकते हम वहीं पे वो रहते थे वहीं खाते पीते उठते बैठते सो प्रशिद अचारियों के गुरुकुल में पढ़ेवे चात्रों का सब जगह बहुत समान होता था यहां पर आप पढ़ सकते दोस्तों क्या था कैसे था और किनके ने सिक्षा ले और इसमें जो कुछ ध्यान देने वाली बात है जहां से कोशन आ सकते वो यह है कि प्राचन भारत के गुरुकुल के अंतरगत तीन प्रकार की सिक्षा संस्थाए थी क्या थी वो देखते हैं एक उसके बाद में है तपस्थली जहां बड़े-बड़े समेलन होते थे और सभाव तथा परवचनों से ज्ञान अर्जन होता था ठीक है और उसके बाद में और भी कई चीजी है जैसे गुरुकुल के अंदर इसके अंदर क्या है कि भारत के गुरुकुल आस्रमों के अचारि और प्रदान आचारिय को कुलपति या महाउपाध्याय कहा जाता था ठीक है ये चीज आपको थोड़ा ध्यान में रखना जरूरी है हो सकता इसमें से कुश्चन आजाए और उसके बाद में जैसे गुरुकुल में किस प्रकार चात्रों को वाजित किया जाता था ये भी हम देख लेते हैं वासू जिन्हें वासू कहा जाता था वो क्या होता था 24 साल की उमर तक जो शिक्षा प्राप्त करते थे उन्हें हम वासू कहते थे उसके बाद जो 36 साल की उमर तक शिक्षा प्राप्त करते थे उनको हम रुद्र कहते थे और फिर आदित्ये 48 साल तक की शिक इडिया के अंदर किस तरह से सिक्षा होती थी उसके बारे में टॉपिक एड हुआ है तो यहां से आप बेसिक चीज पढ़ सकते हैं गुरुकुल के बारे में और अब बात करते हैं दोस्तों अंग्रेजों के समय में भारत में सिक्षा किस तरह से थी और उस दुराण क्या-क् कोलिज बने उनके बारे में हम बात करते हैं देखिए अंग्रेजों के दवारा भारत में सिक्षा की विकास की शुरूआत 1781 में वारेन हैस्टिंगन के दवारा कलकता मदरेसे की स्थापना से हुई ठीक है यहां ही है इसका उदेश से मुसलिम कानों तथा इसे संबंधित अन्य विश्यों की सिक्षा देना था इसके उपरांत 1791 में जोनाथन डकन के प्रयासों से बनारस में संस्कृत कोलेज की स्थापना की गी जिसका उदेश से हिंदी विधी का दर्शन का अध्यन करना था ठीक है और उसके बाद में जैसे और विकावी चीजी है दोस्तों य हिंदी में यहाँ पर दिया हुआ है इन में जो में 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 बात है आप याद रख सकते हैं कि सबसे पहले कौनषे कोलेज की इस्थापना हुई थी और उसके वाद में दोस्तों हमारे पास आता है चार्टर अधिनियम आता है इसमें से कोश्षन आए हैं पहले अलग एक्ज क्या था दोस्तों विग्यानिक ग्यान का परसार करना था इस चार्टर अधिनियम का इसाई मसीनरियों को देश में अपने धर्म का परचार करने की अनुमती दी गई थी देखिए अंग्रेज लोग जब आये थे सिक्सा लेके हमारे पास तो उनका एक मकसद था वो था कि अप की रील में हमें शिक्सित नहीं करना चाहते थे और 1817 में कलकता में हिंदू कॉलिज स्थापित किया गया उसके बाद 1815 में प्रेजिडेंसी कॉलिज बना जो 2010 में प्रेजिडेंसी विश्विध्याले बन गया तो ये भी इंपोर्जन है हमारे लिए आगे दोस्तों हमारे पास लाड मेकाले की सिख्षा परणाली 1835 में यह भारत में सिख्षा परणाली की स्थापना का एक प्रयास था जिसमें समाज को केवल उच वर्ग को अंग्रेजी माध्यम से सिख्षा परण करने की बात कही गई थी इसमें कहा गया था कि जो समाज के उच वर्ग के लोग है क और उन्वे जिक्षा देनी चाहिए और फार्ष़ी की जगए अंग्रेजी को नियालो की भासा बना दिया गया और क्या था दोस्तों कि इसके इनिर जो ंंग्रेजी पे बहुत ज़्यादा जोड़ देने लग गया और जो लेंग्वेज थी फार्षी थी उर्दू थी उनको बहुत कम कर दिया गया तो ऐसा कोशन आ सकता है कि किस सिक्षा परनाली के अंदर अंग्रेजी सिक्षा पर बहुत जोर दिया गया था और फार्शी की जगे नियायालों में अंग्रेजी सिक्षा को बदला गया था तो इस तरह की कोशन आ सकते हैं थोड मारत में अंग्रेजी का सिक्षा का मेगना कार्ट भी कहा जाता है इसमें जनता में सिक्षा के परसार की जिम्मेवारी राज्य को सौंपने की बात कही थी इसमें कहा गया था कि सिक्षा का जो परसार है वो राज्य दवारा करना चाहिए उसके भी अधिकार होने चाहिए और क्या है इसने उच्छ शिक्षा है तो अंग्रेजी माध्यम और स्कूल शिक्षा के लिए देशी भासा माध्यम की वकालत की इसने क्या कहा था कि उच्छ शिक्षा हाईर एजूकेशन के लिए अंग्रेजी होनी चाहिए और जो नीची एजूकेशन जो बेसिक माध्यमिक एज उसके लिए हमारी जो देशी भाजाय है उनका उपयोग करना चाहिए यानि कि जो जो कमीशन आयोग वगरा जो भी बने समीती बने तो हर किसी के अपने अपने विजार थे तो यह हमें थोड़ा ध्यान में रखना जुरूरी है और उसके बाद है दोस्तों हंटर आयोग 1882-83 क के अंदर इस आयोग का गठन डबलू-डबलू हेंटर की अध्यक्षा अध्यक्स्ता में 1884 में वुड़ डिस्पैस के तहत विकास की समयक्षा है तो किया गया था इसमें जो मुख्य बाते हैं वो देख लेते दोस्तों इसने प्रात्मिक और स्कैंडरी सिक्षा में सुधा इसके अंदर और उसके बाद मैं दोस्तों सेंडलर आयोग अब देखिए इसमें क्या था इसमें था कि इसके सुझाओ क्या थे वो हम देख ले थे 12 वर्षिय स्कूल पाठ्थे करम यानि कि इन्नोंने 12 सालों के लिए एक स्कूल का पाठ्थे करम त्यार किया था तीन अब ये भी आ सकता है, दोस्तो। महिला सिक्षा का सुजाओ किस आयोग के अंदर दिला गया था। वो है सेंडलर आयोग। और आगे हमारे पास हर टोग आयोग 1939 के अंदर इसके अंदर क्या कहा गया था। कि शिक स्थानों के अंधा धुंद वृद्धी की कारण सिक्षा स्तर में आई गिरावट की समिक्षा करने के लिए फिलीप हर्टोग की अध्यक्सता में एक समीती का गठन किया गया इस समीती के क्या-क्या सुझाओ थे वो हम देख लेते हैं इसमें कहा गया था कि समीती ने प्राथमिक सिक्षा के महतों पर बल दिया था इसने किया था प्राथमिक सिक्षा जो होती है उस पर ज्यादा बल दिया था लेकिन अनिवार्य ताया सिघर परसार को अनुचित बताया था और इसने कहा था कि वो थोड़ी important होनी चाहिए लेकिन अनिवारिये नहीं होनी चाहिए सभी के लिए मज़ूरी नहीं करनी चाहिए कि ये आपको करनी ही करनी है और उसके बाद इन्होंने कहा था केवल समर्पित विध्यारतियों को ही उच्चतर एवम उच्च शिक्षा के लिए पढ़ने की अनुमति देनी चाहिए और उसके बाद था जैसे कि जबकि समाने स्थर के विध्यारतियों को आठमी कक्षा के पस्चात वयवसाइक कार्यकरम में दाखिला लेनी चाहिए इसना का था कि जो केवल जो विध्यारति सीवियस है पढ़ने के लिए तो उनको ही केवल उच्च शिक्षा लेनी चाहिए और जो विद्यारती समान्य है नॉर्मल है उनको आठमी कक्षा के बाद वैवसाइक सिक्षा लेनी चाहिए जिससे वो अपना रोजगार चलास के ये बात भी इसकी सही थी और उसके बाद दोस्तों मूल सिक्षा की वरधा योजना 1937 के अंदर आए थी इसके अंदर क्या था इसके अंदर था कि मूल उदे से मूल उदे से इसका क्या था गती वीदियो के माध्यम से शिक्षा प्राप्त करना था इसका उदे से था कि जो लोगों को स्टूडेंट को प्रैक्टिकली ज्यादा सिखाया जाए उससे उनको ज्यादा अच्छी सिक्षा प्राप्त होगी पाठ्यकर्म के अधार दस्तकारी को सम्मिलित किया जाए यानि कि जो हमारा सिक्षा थी उसके अंदर दस्तकारी को सामिल किया जाए ताकि लोग हाथ के दवारा अपना कोई काम करके अपना अच्छा रोजगार प्राप्त कर सके और उसके बाद था राष्टे सिक्षा वैवस्था कि पर्थम साथ वर्स निसुलक अनिवारिया होने चाहिए यानि कि इसने कहा था कि जब हम सिक्षा लेते तो साथ साल तक हमारी सिक्षा अनिवारिया और निसुलक यानि कि फरी और अनिवारिया होनी चाहिए और उसके बाद में क्या था कि सिक्ष्या मात्र भासा में होनी चाहिए कि यानि कि जो साथ साल तक हम सिक्ष्या लेंगे शुरू के वो हमारी मात्र भासा में होनी चाहिए कक्ष्या दो से साथ तक की सिक्ष्या का मध्यम हिंदी होना चाहिए अंग्रेजी भासा में शिक्षा कक्षा आठ के पस्चात ही देनी चाहिए ये सभी किसके सुझाओ थे दोस्तों ये थे हमारे मूल मध्यूल शिक्षा की वरधायोजना 1937 के सुझाओ थे और उसके बाद में जैसे इसके अंदर प्रवेश के नियम अत्यनथ कटौर होने चाहिए विशल विद्यध्थाले सिक्स्या में सुधार के लिए विश्व विधाले प्रवेश के नियम का त्यंत कठोर होने चाहिए यहाँ पर हम देख सकते हैं दोस्तों विश्व विधालोगे अड्मिसल लेने की जो पर किरिया थी वो कही ना कहीं कठोर होते हुई जा रहे थी हमने दो तिन वारी चीज पढ़ ली है तो दोस्तों यह थे हमारे आज के अंग्रेजों के टाइम में चलने वाले कुछ समीती कुछ आयोग कुछ अधिनियम जो सिक्स्या पर लागू हुए थे तो दोस्तों आप एक वर दोबारा इन सभी को पढ़ सकते हैं तो नोट सा बना सकते हैं में भी इन में से एक दो कोशन आने की संभावना है साइध इन में से कोई कोशन आ जाए तो प्लीज आप एक वर इसको पढ़ना जरूर दोस्तों आज हम हाईर एजुकेशन के अंदर सवतनतरता के बाद भारत में बनी कुछ सिक्षा समीति और आयोग के बारे में बात करने वाले हैं दोस्तों इसमें से काफी कोशन आज तक आये हैं और जुन 2019 और दिसमर 2018 में भी इसमें से काफी कोशन आये हैं तो इस वीडियो का पूरा देखना ध्यान से देखना क्योंकि दोस्तों ये वीडियो बहुत ज्यादा important होने वाली है और इसके अंदर हम आपको दिखाएंगे दोस्तों कि जून 2019 के अंदर किस तरह के question आये थे और किस तरह से हमें उनको करना है तो आज इन आयोग और समीतियों को करना हमरे लिए बहुत ज्यादा जरूरी है तो इस वीडियो का पूरा देखना और ध्यान से देखना चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं विस्व विद्याले सिक्षा आयोग की इसे दोस्तों राधा किर्शन आयोग भी कहा जाता है यहाँ पर एक चीज़ दोस्तों आपको कन्फूज कर सकते हैं यह UGC नहीं है दोस्तों यह University Education Commission है UEC है कई लोग इसमें कन्फूजन हो जाते हैं वो सोचते हैं कि यह UGC की बात कर रहे हैं दोस्तों यह UEC की बात चल रहे है University Education Commission की इसमें देख लेते हैं क्या खास बात है भारत सरकार दवारा नौंबर 1948 में भारते विश्व विधाले सिक्षा की अवस्था पर रिपोर्ट देने के लिए निक्त किया गया था यह कोशन आ सकता है दोस्तों और यह क्या था दोस्तों यह सवतंतर भारत का पहला शिक्षा आयोग था यह चीज हमें ध्यान रखना बहुत ज़्यादा जरूरी है और इसके बाद कुछ इसके जो लक्स जांच थी वो इस प्रकार है वो यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों जैसे कि उच्छ शिक्षा के लक्षों को निर्धारित करना उच्छ शिक्षा के विश्य में अपनी राय देना उच्छ शिक्षा के सिक्षन सतर को बढ़ाना तो यहाँ पर इनके कुछ जांच के सतर थे संस्थापक थे वो थे दोस्तों लक्समन सवामी मुदालियर की अध्यक्सता में इसकी स्थापना की गई थी और इस आयोग को दोस्तों माध्यमिक सिक्षा आयोग भी कहा जाता है यह हमें ध्याने में रखना जरूरी है और इसकी स्थापना तेस सितंबर 1992 को हुई थी और इसने जो सुजहाव दिये थे वो क्या दिये थे दोस्तो इसने कहा था कि चार या पांच वरस तक जो शिक्षा होनी चाहिए वो प्राइमरी सिक्षा होनी चाहिए और उसके बाद में स्केंडरी शिक्षा को दो भागों में बांटना चाहिये और सबसे पहले इन्होंने MCQ कोशन के बारे में MCQ यानि की Multiple Choice कोशन के बारे में इन्होंने बात की थी उसके बाद में संख्यात्मक अंक देने की विजाए संख्यतिक अंक देने के लिए इन्होंने सुझाओ दिया था और उसके बाद जैसे इन्होंने के उदेश से क्या थे उदेश से भी यहां पर हम देख रहेते हैं भारत की तत्कालिन माध्यमिक शिक्षा के स्थिति का अध्यन करके उस पर प्रकास डालना विभिन परकार के माध्यमिक विध्यालों का पारस्परिक संबंद यानि कि एक दूसरे के साथ कोनेक्ट होने चाहिए वो उनके एक दूसरे के साथ रिलेशन होने चाहिए मात्मिक शिक्षा का प्राथ्मिक शिक्षा बेसिक था उच शिक्षा के साथ संबंद होना चाहिए यह इन्होंने कुछ सुझाओ दिये थे और उसके बाद जो सबसे इंपोर्टेंट आता है दोस्तो हमारे पास आता है डॉक्टर डीस कोठारी आयोग इसमें से काफी कोशन आ परनालिक नया आकार्व नए दिशादेने के उधिस्षे से किया गया था इसकोठाडी आयोग के नाम से भी जाना जाता है इसकी जो फोकस किया था स्कूली सिक्षा के उपर दोस्तों और ये कॉशन भी आ चुका है हमारे में मैं आगे आपको दिखाऊंगा कि जून में इसमें से कैसे कॉशन आया है कोठारी आयोग या रष्टी सिक्षा आयोग भारत का पहला सिक्षा आयोग था जिसने अपनी रिपोर्ट में समाजिक बदलाओ को ध्यान में रखते हुए कुछ ठोस सुजाू दिए थे दोस्तो इसे हम राष्टी सिक्षा आयोग के नाम से भी जानते ये भी हमें पता होना जरूरी है और यह भारत का ऐसा पहला सिक्षा आयोग था दोस्तो जिसने अपनी रिपोर्ट में समाजिक बदलाओं को ध्यान में रखते हुए कुछ ठोस सुजाओ दिये थे और मैं वीडियो में दिखाऊंगा आगे कि किस तरह से इसमें से कुश्चन आये है आगे बात करते दोस्तो हम राष्टे सिक्षा नीती पर पुनर विचार 1992 में एक सजक व्यमानवता वादी समाज के लिए सिक्षा का इस्तेमाल इसे अचारे राम मुर्ति समीती भी कहा जाता इसमें कुछ ज्यादा खास नहीं था दोस्तों M.B. बूच समीती साल 1989 के अंदर दूरस्त शिक्षा माध्यम पर बनी पहली सिक्षा समीती यानि कि डिस्टेंस एजूकेशन पर जो सबसे पहली समीती बनी थी वो थी दोस्तों M.B. बूच समीती थी और उसके बाद दोस्तो जी राम रेडी समीती सन 1992 के अंदर बनी थी दूरस्त शिक्षा पर केंदरित प्रामर्स समीती थी इन दोनों के अंदर यह डिफ्रेंस आपको पता होना चाहिए यह क्या थी दोस्तों Central थी तो ऐसे कोशन आ सकता कि इनिम लिखित में से कौन सी ऐसी समीती थी जो दूरस्त श 1992 में भार्त सरकार के मानव संसाधन विकास मंतराले ने एक राष्टिय सलाकार समीती का गठन किया इसकी जो मुखे बाते थी वो क्या थी दोस्तों समीती को इस बात पर विचार करना था कि सिक्षा के सभी सत्रों पर विध्यार्थियों विशेशकर छोटी कक्षा के विध् विद्यार्थियों विशेशकर छोटी कक्सा की विद्यार्थियों पर पढ़ाई के दुरान पढ़ने वाले बोज को कैसे कम किया जाए इसके उपर विचार किया गया था और ये कोशन आ सकता है दोस्तों काफी इंपोर्टेंट है और इसने क्या कहा था दोस्तों यहां पर हम लिखा वो हम देखते हैं बच्चों के लिए स्कूली बस्ते के बोज से ज्यादा बूरा है ने समझ पाने का बोज यह देखिए इसे समझने की कोशिश कीजिए यह कहरे है कि बच्चों के लिए स्कूली बस्ते के बोज से ज्यादा कौन सा बोज है बच्चे के ना समझ पाने का बोज यानि कि बच्चे को अगर कुछ समझ में ना आए तो वो कितना बड़ा बोज है बस्ते का बोज तो हैंडल कर शकता है जैसे तैसे करके लेकिन ना समझबाने पाने का जो बोज है वो बहुत बड़ा है समझ में आना बहुत जादा जुरूरी है बच्चे को और उसके बनाने के लिए किस समीती का गठन किया गया था इस तरह से एक कोशन आया था दोस्तों वो भी हम आपको दिखाएंगे और इसमें जैसे मैंने आपको बताया भी इनकी और भी काफी सारी चीजे जैसे यहां पे दी हुई है बलैक के अंदर आप यह पढ़ लेना दोस्तों यह समीती दोस्तों वीड पत्राचार के लिए बनाई गई थी उसके बाद नो पे है प्रोफेसर खैरमा लिंग दोस्तों समीती इसने दोस्तों पत्राचार वीड अवधी 14 महां तै की गई थी इसके दुरान और प्रोफेसर आर्टकवाले समीती इसमें क्या कहा गया था गई थी और उसके बाद जो most important आती है दोस्तों हुए है हमारे पास राष्टी ज्यान समीथी और इसे दर national knowledge कमिशन भी कहा जाता है इसकी सथापना हुई थी दोस्तों दोस्तों दोजार पांच वे एक डाइरेक्ट कोश्चन आया था कि राष्ट्य ज्यान आयोक की सथापना कब हुई थी वो हमें बताना था तो इस तरह से भी डाइरेक्ट वे हमसे पूछ सकते हैं तो इसकी जो मुख इस आयोक का मुखे उदेश से वे कारियत थे तो दोस्तों यह आ सकता है इस तरीके से कोशन पेपर में कि चार पांच लाइने दे देंगे और कह देंगे निमल लिखित में से यह कौन से आयोक के कारिया उदेश से थे तो यह हमें पता होना जरूरी है राष्टी आयोक के का बैसे नहीं पिडि को शौंपा जा सके जहाई अब देखे इसके अंदर क्या का गया धोस्तो इसमें ये कहा गया कि इसका जो एक और मुख्य हुद इससे था वो क्या था धोस्तो भारत की अ्मुले प्राचिन प्रमप्रए स्सक्षितिक धुरोहर को संजो कर उसे नई पीडी को सोंपा जास के ये ये भी इसका एक मेन उदेश से था तो ये चीजे हमें पता होना जरूरी है दोस्तों और ये सारी चीजे आप एक बार पड़ जरूर लेना और इस आयोग ने अपनी एक रिपोर्ट में सिक्षा को वैवसाइक सिक्षा वैपेशेवर स सिक्षा दो भागों में बांटने का सुझाओ दिया था ये चीजे भी हमें पता होना चाहिए और उसके बाद जो दोस्तों नमबर बारा पे जश्टिस जे एस वर्मा समीती आये थी दो हजार बारा के अंदर सिक्षा की सिक्षकों की अक्षमता की समय समय पर जांच यानि क ये देखे ये 2017 के अंदर आये थी इसे नेशनल एजुकेशन पोलिसी कहा जाता है और इसका क्या कारे था दोस्तों वो हम देख लेते हैं इस समीती का गठन डॉक्टर के कस्तूरी रंजन की अध्यक्सता में हुआ था भार सरकार के मानव संसाधन विकास मंतरा ले दबारा तो इसका गठन किया गया था और इसके अंदर क्या है दोस्तो इसके अंदर देखते इस समीती को राश्टे सिक्षा नेती 2017 का मसोधा त्यार करने की जिम्यवारी दी गई थी और और इसके अंदर जो मेन-मेन बाते हो हम देखते दोस्तों यहां पर आव ऐसे पढ़ सकते य इसे इस बल दिया जो आधुनिक ग्यान और प्राचिन बुद्धी मता के बीच समूचित संतोलन स्थापित कर शके यानि कि इसने एक मुखे बात क्या कही थी दोस्तों हमारा आधुनिक ग्यान जो है वो प्राचिन बुद्धी मता उन दोनों को मिला के हमें अच्छी सिक्षा अपनानी चाहिए और उसके बाद में और भी कई चीज़े थी आप यहां पर पढ़ लेना बिलकुल असान दिया हुआ है और उसके बाद में दोस्तो एक और जो most important चीज़ है वो हम और देख लेते हैं higher education commission of इंडिया यह अभी तक finalize नहीं हुआ है दोस्तो इसके अंदर क्या कहा गया है HRD ministry is planning to introduce the higher education commission of India HECI which is expected to replace UGC and AICTE इसके अंदर क्या कहा गया है दोस्तों कि जो UGC है और AICTE है इन दोनों को खतम करके एक commission बना देना चाहिए higher education commission of India इन्होंने कहा है कि जो UGC है वो अच्छे तरीके से अपना काम नहीं कर पा रही है और AICTE है यह भी अपना काम अच्छे से नहीं कर पा रही है तो इन दोनों को खतम करके एक higher education commission of India बना देना चाहिए अभी इस पे विचार चल रहा है दोस्तों इस पे कोई अंतिम फैंसलन नहीं आया है तो दोस्तों नमबर 15 पर आते हैं हमारे पास परस्तावित राष्टे सिक्षा नीती या फिर इसको नई सिक्षा नीती 2019 न्यू एजुकेशन पॉलिशी 2019 के नाम से भी जाना जाता है इसके अंदर किया है दोस्तों इसमें हमारी एजुकेशन काफी हद तक बदल जाएगी इसके अंदर मुख्य रूप से चार भागों को समलित किया गया है इसमें जो सबसे पहला भाग है इसके अंदर दोस्तों विध्याले जो शिक्षा उस पे ध्यान दिया गया है दूसरे में उच्छ सिक्षा, तीसरे में प्रोधयोगी की, यानि कि हमारे Science और Technology उचे बात की गई है चोथे में वयवसाइक सिक्षा पर ध्यान दिया गया है इस के अंदर जो मुख्य रूप से ध्यान दिया गया है दोस्तों, वो इस चीज पर दिया गया बच्चे की रूची के अनुसार उसमें पढ़ाना चाहिए उसको और इसके अंदर जो मुख्य रूप से क्या बात है दोस्तों वर्स 2025 तक 3 वर्स से 6 वर्स तक के उमर के सभी बच्चों को निसुलक, सुरक्षित, उच गुणवत्ता पुर्व और विकास के लिए उप्युक् मुहिया कराने का लक्षे है और इसके अंदर जो एक और मुख्य रूप से बात है दोस्तों फॉर्मूला 5334 का फॉर्मूला है इस फॉर्मूले को हमें समझना जुरूरी है इसमें से कोशन आ सकता है इसके अंदर क्या गया है क्या क्या गया है दोस्तों नसरी से 12 तक की प्रिप्रेरी स्टेज के लिए इसे फाउंडिसेंग in तक 10 से 5 तथा आड रातर से 11 वर्स के बच्चों के लिए इसरी इता प्रिप्रेटरी स्टेज कहा गया है तीसरे चरण में दोस्तों कख्शियं छे से 8 तक तथा 11-14 बड you своq इसमें सामिल क्या अ और इसे middle stage कहा गया है चोथे चरण में दोस्तों नौवी से वारवी तक और 14 से 18 वर्स तक के बच्चों के लिए ये रखा गया है इसको secondary stage कहा गया है तो ये हमारे लिए थोड़ा सा important है साइध इसमें से कोई question आ जाए तो आप इसे भी एक बर देख लेना अब देखते दोस्तों अब हमारे कुछ question आये थे जून 2019 में और December 2018 में देखे दोस्तों ये है हमारा question number 36 भारत में प्रिक्षा प्रनाली की समस्या उपर विशेस बल निमिल लिखेते रिपोर्ट में से किस रिपोर्ट का भाग है ये हमें बताना है अब देखे मैं आपको दिखाता हूँ ये किसका भाग है अब ये देखे दोस्तों ये हमारे DS कोठारी आयोग था इसने क्या कहा था आयोग ने स्कूली सिक्षा की गहन समिश्या प्रस्तुत की जो भारत के सिक्ष्या इतिहास में आज तक किसरवाधिक गहन अध्यन माना जाता है यहां से आप देख सकते हैं कि इसने बहुत ज़्यादा स्टडी की थी और इसे देखे कोठारी आयोग या फिर राष्टे सिक्ष्या आयोग भी कहा जाता यह 1964 के अंदर आया था और यही उस कोश्चन का आंसर है दोस्तों यहां पर मैं दिखा देता हूँ अब देखे इस कोश्चन में यही दिया हुआ है भारत में प्रिक्ष्या प्रनाली की समस्याओ पर विसेसबल निमल लिखित रिपोर्ट में से किस एक रिपोर्ट का भाग है वो हमें बताना है इसमें जहां तक मेरा आइडिया है दोस्तों वो इसका अंसर आएगा हमारा अप्सन नमर टू विसेस देहले सिक्ष्या आयोग की रिपोर्ट 1964 और 1966 देखिए इसका अंसर ओफिसियल आंसर हमें नहीं पता है क्या होगा इसका लेकिन जहां तक मेरा आइडिया है इसका अंसर अप्सन नमर टू होगा अगर आपको इसका अंसर कुछ और लगता है तो वो आप हमें बता सकते हैं और आगे question देखते हैं दोस्तों आगे है हमारे पास question नमबर 40 इसके अंदर इन्होंने क्या दिया है in post independence India which one of the flowing committee commission report deal with all level of education in India सभी तरह की education level के बारे में किस ने बात की थी दोस्तों वो हमें बताना है इसके अंदर दिया है option number 3 कोठारी आयोग यानि की कोठारी commission अब देखिए ये बात भी इसी के अंदर कही गई थी दोस्तों अब ये बात भी दोस्तों कोठारी आयोग के अंदर की गई थी आप एक वार दोबारा इसे पढ़ लेना आपको समझ में आ जाएगा तो यहां से अपना जो अंसर आएगा दोस्तों इसका अंसर भी क्या आएगा इसका अंसर हमारा option number 3 कोठारी commission आएगा इसका official answer यही है दोस्तों UGC का यह जो कोशन है दोस्तों यह कोशन है दोनों के दोनों सेम है यह हमारी पिक है यानि की image है और यह टाइप किया हुआ है देखिए इसके इंदर हम पढ़ने की कोशिस करते हैं कि दा education commission of india that first took serious note of the problem brain drain बाज तो इसका अंसर दोस्तों इन्होंने option number a दिया है the education commission of india अब बात यहां पर यह समझ में नहीं आ रही दोस्तों education commission of india तो यहां प dul na question में दे रखा है तो यह पूछ किया रही है यहांपे यहां पर यह होना था यह फिर यह होना था that the commission that first durch serious note of the problem brain drain यानिकि इन्होंने commission का नाम तो यहीं पे दे दिया और फिर दोवारे कमिशन का नाम पूछ रहे ये बात मेरे को समझ में नहीं आई दोस्तो लेकिन इसका जो आंसर है ओफिसिल आंसर यही है दोस्तो The Education Commission of India तो आगे हम देखते हैं दोस्तो आगे हमारा कैसा कोशन है आगे है दोस्तो ये हमारा जून 2019 के अंदर आया था The National Knowledge Commission राश्टिक ग्यान आयोग वाज एस्टिवलाइज इन विच एर ये हमें बताना ये हमें पता है दोस्तो ये 2005 में इसके स्थापना हुई थी मैंने आपको पीछे भी बताया था ये मैं आपको दिखा देता हूँ ये देखे दोस्तो राश्टिक ग्यान आयोग यहाँ पे हमने बत की थी इसके स्थापना 2005 में हुई थी और यही कोशन हमारा दोस्तो जून 2019 के अंदर आया था तो देख सकते हैं दोस्तो किस तरह से कोशन पेपर में कोशन आते हैं बिल्कुल असान कोशन आते हैं बस हमें थोड़ा सा ध्यान देने की आवसकता होती है तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो शी वीडियो को लाइक कीजिए सेर कीजिए कमेंट कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और घंटी का बटन जरूर दवाईए ताकि आप हमारी आने वाली वीडियो को अचानी से देख सके ताकि दोस्तो